नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे बच्चों के कॉमन प्रॉब्लम है Cradle Cap के बारे में। Cradle Cap एक काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है और जो छोटे बच्चों के अंदर होती है। इसमें क्या होता है कि बच्चे के सर के ऊपर या स्किन में स्केलिंग डेवलप होने लग जाती है और ग्रीजी स्केल्स डेवलप होते हैं, ग्रीजी टाइप के, चिकने चिकने टाइप के, येलोइश वाइटिश कलर कलर के, और फिर धीरे धीरे वो मोटे बन जाते हैं, क्रस्टिंग होने लग जाती है और बाद में फिर वो लेयर की तरह उतरने लग जाती है। तो ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है, पेरेंट्स को लेके इसको टेंशन हो जाती है कि क्या करें इस तरह की कंडीशन के अंदर। तो आज इसी कंडीशन के बारे में बात करते हैं। देखिए, Cradle Cap को टेक्निकल लैंग्वेज में seborrhoeic dermatitis कहते हैं। इसका कारण क्या होता है कि इसका जो एक्सेसिव ऑयल प्रोडक्शन होता है उसकी वजह से होता है। तो मदर के थ्रू बच्चे में हार्मोन ट्रांसफ़र हो जाते हैं और जिसकी वजह से जो एक्सेसिव ऑयल प्रोडक्शन होता है, ख़ास तौर से स्कैल्प की जो स्किन है, अपने जो हेड की स्किन होती है, तो एक्सेसिव ऑयल प्रोडक्शन की वजह से स्किन में, क्योंकि स्किन के अंदर सेल्स का कंटिन्यू चलता रहता है साइकिल, तो सेल्स डेड भी होती है। तो ये डेड सेल्स शेड होती है स्किन से, वो ऑयल के साथ मिलके इस तरह की ये जो है ना स्केलिंग बनाने लग जाती है और जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है। तो ये तो इसका कारण है। अब जानने की कोशिश करते हैं कि क्या सिम्टम्स हो सकते हैं। तो इसके जैसा कि मैंने बताया, स्केलिंग डेवलप होती है स्किन के अंदर और ख़ास बात यह है कि ये पेनलेस होती है और इसमें कोई इचिंग वगैरह भी नहीं होती, कोई खुजली नहीं होती। तो बच्चों की दू, दूसरी कॉमन स्किन प्रॉब्लम है एटोपिक डर्मेटाइटिस, उससे इसको इसी चीज़ से डिफ्रेंशिएट करते हैं। जो एटोपिक डर्मेटाइटिस होती है उसके अंदर इचिंग काफ़ी ज़्यादा होती है, खुजली ज़्यादा होती है और कई बार पेनफुल भी हो सकती है। लेकिन जो ये seborrhoeic dermatitis है, Cradle Cap है, ये पेनलेस होती है, इसमें कोई इचिंग नहीं होती। लोकेशन साइट्स मैंने आपको बता दी, स्कैल्प के अंदर काफ़ी कॉमनली होती है, सबसे ज़्यादा जो होती है पाई जाती है वो स्कैल्प में ही पाई जाती है, सर के ऊपर। इसके अलावा वो कान के पीछे भी स्प्रेड कर सकती है या फॉरहेड पे भी स्प्रेड कर सकती है, कई बार आर्म पिट्स में भी मिल सकती है या डायपर एरिया में भी मिल सकती है अगर ज़्यादा स्प्रेड होती है तो। डायग्नोसिस के लिए कहीं कुछ खास कोई टेस्ट की ज़रूरत नहीं होती है। अब बात करेंगे इसकी ट्रीटमेंट की। तो बहुत सिंपल इसका ट्रीटमेंट है। सबसे ख़ास बात यह है कि कोई टेंशन की ज़रूरत नहीं, एकदम माइल्ड और बिनाइन कंडीशन होती है स्किन की ये। और अधिकतर केसेस के अंदर कुछ हफ्तों में या कुछ महीनों में ये स्वतः ही ठीक हो जाती है और कुछ केस में अगर ये ठीक नहीं होती तो घरेलू उपचार से आप इसको ठीक कर सकते हैं। और घरेलू उपचार के अंदर आप बच्चे की सर के ऊपर आप बेबी शैम्पू यूज़ करें, कोई सा भी माइल्ड बेबी शैम्पू है वो थोड़ा सा आपको फ्रिक्वेंट इंटरवल पे यूज़ करना पड़ेगा। और शैम्पू यूज़ करने के बाद आप किसी भी हल्के सॉफ्ट बेबी कॉम्ब होता है उससे आप इसको कॉम्बिंग करें बच्चे के सर को, तो वो धीरे धीरे फिर स्केल्स उतरने लग जाती है और कुछ हफ्तों के अंदर ही कंडीशन ठीक हो जाती है।
अगर उसके बावजूद भी अगर ठीक नहीं होती घरेलू उपचार से तो फिर आपको अपने चिकित्सक से परामर्श करना चाहिए। और डॉक्टर इसके लिए आपको कीटोकोनाजोल लोशन होता है या वन परसेंट हाइड्रोकॉर्टिसोन लोशन होता है, वो प्रेस्क्राइब कर सकते हैं जो इसमें हेल्पफुल होता है। आप इसके लिए कुछ उपाय करके इसको इससे बच भी सकते हैं। इसको प्रिवेंशन करने का तरीका यही होता है कि आपको बेबी शैम्पू यूज़ करना है थोड़ा सा फ्रिक्वेंट इंटरवल पे। अगर आप बार बार बेबी शैम्पू यूज़ करेंगे तो इस कंडीशन को होने से बचा भी सकते हैं। तो इस तरह से आज के इस वीडियो में हमने आपको ये बच्चे की कॉमन सी माइल्ड सी कंडीशन cradle Cap के बारे में बताया। आपके वीडियो कैसा लगा इसको हमें कमेंट में ज़रूर बताइए और इस, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.